झारखंड में राज्यसभा चुनाव दिलचस्प मोड़ पर आ गया है। कांग्रेस के प्रत्याशी ने भी नामांकन कर लिया है और बीजेपी के प्रत्याशी के रूप में दीपक प्रकाश ने नामांकन किया है, जो झारखंड बीजेपी के प्रदेश अध्यक्ष भी हैं। दीपक जी हमारे साथ हैं। दीपक जी, ये तीसरा कैंडिडेट आ गया है कांग्रेस की ओर से, मामला उलझा हुआ है और अब आपको क्या आशाएँ हैं? जो समीकरण है, समीकरण के लिहाज से नहीं बनता है, लेकिन झारखंड ने कई उदाहरण दिए हैं जो राज्यसभा में उलटफेर होते रहे हैं।
देखिए, MUKHAR SAMVAD के माध्यम से मैं आपके दर्शकों को सब बताना चाहता हूँ कि हमारे जो आंकड़े हैं जीत के, उससे ज़्यादा हमको समर्थन विधायकों का प्राप्त है। जहाँ तक कांग्रेस के द्वारा तीसरे उम्मीदवार के रूप में उम्मीदवार देना, हम कह सकते हैं कि हॉर्स ट्रेडिंग को बढ़ावा देना एक। दूसरा क्या है, लोकतांत्रिक संस्थाओं के साथ मजाक करना है। तीसरा क्या है कि सबसे बड़ी बात है कि अकलियत समाज का वो अपने आप को ज़्यादा हिमायती बताने वाले अकलियत समाज को धोखा देने के का, का काम कर रहे हैं कांग्रेस के लोग, क्योंकि वो संख्या बल नहीं है और वो मुसलमानों को, अकलियतों को झूठ मूठ का रहनुमा बनने का जो प्रयास है, उनके चेहरे पे जो नकाब है वो उतर जाएगा 26 तारीख को।
लेकिन मुख्यमंत्री तो कह रहे हैं कि आंकड़े हमारे पास भी हैं और आंकड़ों में जो फेरबदल झारखंड उदाहरण पेश करता रहा है, वो उदाहरण हम 26 मार्च को पेश कर देंगे।
ये अच्छी बात ये होती कि माननीय मुख्यमंत्री जी हेमंत सोरेन जी अपने पिता श्री श्री शिबू सोरेन जी को, जो झारखंड के एक अच्छे कद्दावर नेता और बड़ा उनका सम्मान है पूरे झारखंड में, उनको निर्विरोध चुनाव जीतने का अवसर प्रदान करते। लेकिन दुर्भाग्य से लोकतंत्र में अपने राजनीतिक दृष्टिकोण से इस प्रकार का उन्होंने काम किया कि तीसरा उम्मीदवार को समर्थन देने का उन्होंने घोषणा करते हुए इस पूरे चुनाव को कह सकते हैं कि त्रिकोणीय बनाने का जो काम किया है, उससे साफ जाहिर है कि वो अपने पिताजी को निर्विरोध चुनाव जीतने का अवसर नहीं देने वाले हैं।
दीपक जी, एक जो विधायक हैं आपके डुल्लू महतो, उन, वो फरार चल रहे हैं, ऐसे में कैसे वोट कर पाएँगे? वो हो सकता है उनकी गिरफ्तारी हो जाए, पहले वोट नहीं देने का मौका मिले।
अशोक जी, आप निश्चिंत रहिए, जिस प्रकार का प्रशासनिक पदाधिकारियों के द्वारा उनको लगातार उनके ऊपर दबाव, उनके ऊपर अत्याचार करने का जो काम कर रही है प्रशासनिक मशीनरी, सरकार के इशारे पर न्यायिक प्रक्रिया इस देश के अंदर, इस राज्य के अंदर न्यायिक प्रक्रिया के माध्यम से न्याय उनको मिलेगा।
ये जो निर्दलीय विधायक हैं सरजू या, सरजू राय, अमित यादव, इनसे बातचीत हुई है भाजपा के? भाजपा को वो, ये वो लोग वोट करेंगे?
अशोक जी, आपको जानकारी होना चाहिए कम से कम, आप तो बहुत अच्छे जानकार पत्रकार हैं कि अमित यादव जी आज भारतीय जनता पार्टी के उम्मीदवार को, दीपक प्रकाश को प्रस्तावक के रूप में अपना समर्थन दे चुका है।
आंकड़े उनके पास है, लेकिन झारखंड राज्यसभा में नया खेल खेलता रहा है और हो सकता है कि अनिश्चितता राज्यसभा चुनाव में भी बरकरार रहे। सहयोगी उपेंद्र के साथ अशोक कुमार, MUKHAR SAMVAD, रांची।
झारखंड का नंबर वन एकमात्र संस्थान N I B M Sai tower fourth floor circular road Ranchi.